पंजाब से श्रीला हमारे साथ स्वागत है श्रीला आपका बताईए प्रश्म करिये दोनों की उमर बता दें उमर सतर साल है ये दोनों की अच्छा हम उमर है हमको शुगर है और मेरे को मेरे के जान नहीं है बहुत चलने के आदर में बलकुल चला ही जाता ठीक है अभी आप सुन रही थी एक एक घर से फोन आया था उनको पती के बहुत फायदा हुआ तो मैं आप दोनों के लिए एक नस्खा बताता हूं और वो दो सौदसों गराम गॉन स्या filt खरीद ले और काला गॉन गॉन्सीया सो दो सो गराम बस खरीद ले और इसको आधा-धा गराम सुब़ शाम common के बात खाय करें दोनों के पैरों के दर्ज और सुस्ष्थी का जाना मुम्किन है अपने पती को एक तौफा दीजे और वो है जैतून का सिर्का रात को तीन चमच उन्हें पानी में मिलाकर जरूर पिलाया करें आपके पती आपको एलिए बहुत एहमियत रखते हैं सलामत रहेंगे और डायवटीज और डायवटीज की गोलियां उनको नुक्सान नहीं पहुचा सकेंगी तीन चमच पानी में मिलाकर रोज पिलाएं और खुश रहें रामू इंदौर से हमारे साथ स्वागत है रामू जी हालो रामू जी आवाज मिल पारिये हालो चले लगता है आपसे भी संपर्क हमारा टूट गया एक बाद फिर से आप संपर्क साथने का प्रियास तो जरूर कीजिएगा लेकिन अगर आपकी बात यहां नहीं हो पाती है हकीम सहाब से लाइब तो आप हमारे स्वागत है आपका क्या नाम है क्रिष्णा जी सवाल आपका है बताइए कि आपके क्या दिखकत है आपके दुबार बोलिए कि नसे खिचती है बच्चे की आपकी बच्चे की जांगे हैं उनकी नसे खिचती है ठीक ठीक आपने पहले भी फोन किया था ना देखिए उनको रोज आना आधा गिराम सुबा आधा गिराम शाम गौन सिया खिलाइए बस इतना ही खिलाइए और मैं फिर बता देना चाहता हूँ कि आपके घर में वेस्टर टॉयलेट होना ज़रूरी है जिन लोगों को भी नसे کھشتی ہیں کمر میں درد ہے گھوٹوں میں درد ہے تو ان کے گھر میں یہ ویسٹن ٹوائلٹ ہونا ضروری ہے تب استعمال کریں تو آپ کو فائدہ ہوگا نہیں تو بار بار فائدہ ہوگا بار بار وہی روب ہو جائے گا تو کیونکہ یہ کمر میں نسیں دبی رہتی ہیں اور ہمیں جو زمین میں بیٹھ کر جو ہم ٹوائلٹ کرتے ہیں ٹٹی کرتے ہیں اس کے ایسے بیٹھنے سے وہ نسیں پھر دب جاتی ہیں جو ہم کھولتے ہیں वो फिर आप उसे दबा देते हैं तो western toilet वाले ही ये इसके इस्तमाल करें दर्द वाले ताकि उनको पूरा फाइदा हो सके कॉशल दिल्ली से हमारे साथ स्वागत है कॉशल आपका हान जी बताईए बोलिए बोलिए किस चीज़ के लिए कुछ खाया नहीं जाता है पीट में अच्छा पीट में परिशानी है कुछ खाया नहीं जाता है उमर बता दे तो बहुत अच्छा है वैसे तो हमें अंदाजा हो रहा है आपकी उमर का 71 साल है जी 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 मैं यहीं सोच रहा था यह 72 आपकी एज है जा देखिए आपके लिए एक मैं इसका बता रहा हूं आसान है 71 साल में दवाया बहुत पूर पीट नहीं सकते पता नहीं आपके कोई मददगार है कि नहीं है जैतुन का नमक आता है वो ऐस्टेक जैतून को कह समझ लीजिए यह ले लीजिए और आदा गिराम पानी में मिलाकर पहले पिया करें फिर खाना खाया करें यह अमल करना शुरू करें तो आपको फाइदा होना मुम्किन है तो बिल्कुल धियान रखेगा उन सभी बातों का जो हकीम साहब ने अभी आपको यहां पे बताई ह है तभी आपको लाब मिल सकता है यह बात करते हैं अगले कॉलर से जी नमस्कार स्वागत है आपका हान जी MP सिंग जी बताईए सवाल करें हमारा यह 6 2 है ठीक है और हमको सुगर का प्राबलम है बहुत दिनों से दिनों से या सालों से सालों से कितने साल से यह तो साथाज साल होगा जी ठीक ठीक देखिए शुगर के जी जी कुछ और कहना चाहरा है तो जल्दी बताईए यह तो अभी दबाई तो खा रहा है लेकिन थोड़ा कभी-कभी बढ़ जाता है तो हम तोंच रहे हैं देशी दबा खाने को मिल जाती तो अच्छ शुगर हो गई और डॉक्टर ने एक दवा लिग दी और हम वो खाना शुरू कर देते हैं फिर कभी और परिशानी हुई फिर चेक कर आई तो माल हुआ और बढ़ गई तो डॉक्टर ने और हमारी दवा बढ़ा दी यह तरीका नहीं एक ही दवा खाते रहें और वो शुग नुखसानात ना हो जब ज़्यादा दवाएं खाते हैं तो डॉक्टर भी डरने लगते हैं कि इनको जो नुखसानात होंगे तो फिर वो इंजक्शन देने लगते हैं यह पेट तो एक हद तक ही कोई दवा कबूल कर सकता है वरना पेट खुद तकलीफ में आ जाता है फिर देने लगते हैं तो यह नहीं होना चाहिए और इन दवाओं के भी बड़े नुखसानात होते हैं हमारी जिसम को तोड़ कर रख देते हैं हमारी किड्नी को फोड़ कर रख देते हैं और हमारी आखों को हमारे लीवर को बड़ा नुखसान पहुचता है हमारी आतों को हमारे मैदे को तो एक ऐसी दवा शुगर वालों के लिए एक तफ़ा है वो वो है जैतुन का सिरका तीन चम्मच रात को सोते वक्त पानी में मिला कर पिया करें और आप सारी जिंदगी सेहत के साथ गुजार सकते हैं किसी को एक बार लेने की जरूरत पड़े किसी को दिन में दो बा पर देता और आपके जो पार्ट्स ऑब बॉड़ी जिसे दवायन उक्सान देती हैं उनसे बड़ी सुरक्षा करता है जी बरीली से अगले कॉलर है प्रदीप हमारे साथ स्वागत प्रदीब जी नमस्कार जी नमस्कार जी आदा प्रदीब जी आप मेरे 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 को अब उसके बाद दुबारा सिर्थ में कभी कभी होने लगा है ठीक है एक्जीमा के लिए गौन मौरिंगा आता है एक सफेद किसम का रौ मेटेडल खरीद ले और आदा गिराम रोदाना पानी मिला कर खाया करें पीलिया करें इससे आपका एक्जीमा शांत होना मुम्किन है तो देखिए बहुत अराम से और बहुत सललता से आप इन उसके बना सकते हैं बस जल से जल बना लिजी इसका सेवन कीजे फिर जो परिशानी दुबारा से आपके साथ शुरू हो गई है वो परिशानी जर से ही खत्म हो जाएगी लेकिन सब्रवालों के लिए ये ट्रीटमे कर लेते हैं ये सारी बाते अगर आप लोग करेंगे तो आपको कोई लाब नहीं मिलेगा इसलिए बार-बार कहा जाता है कि आप कॉपी पैनले के बैठें और एक एक बात को नोट डाउन जरूर कर लिजे कैसे आपको नुस्के बनाने हैं कैसे परहेज करने हैं कितने ग्रा कितनी उमर है बताई आपने पचास साथ पचास साथ ठीक है एक बड़ा अच्छा नस्खा जो बहुत कामियाब है और मैंने जिसको भी बताया उसने अगर अमल किया मेरी बात पर तो उसको फाइदा मुम्किन है देखिए एक तो हर घर में ऐसा बुड़ा आद्बी होता है मेरी तरह तो यह जोडों के दर्द का मरीज होता है अक्सर तो हमारे घरों में वैस्टन ट्वालेट जरूर होना चाहिए और गॉन स्या एक गॉन का नाम है जिसे काला गॉन भी कहते हैं कड़वा जायके में होता है मिलता मुश्किल से है अक्सर नकली भी मिल जाता तो असली खरीद लें और आधा-धा गिराम देवी जी को खळाएं तो उनको फायदा होना मुम्किन है खाने के बात की जाती है अतिया हर्प्स की तो अतिया हर्प्स एक ब्रैंडिट कम्पनी हैं जिसकी 500 से भी जादा फ्रिंचाइजी देश भर में हैं जिसके पाउंडर, प्रमोटर, रिसर्चर हैं हकीम सुलिमान खान सहाब जो सीधा लाइब आप सभी के साथ जुड़े हुए हैं अग यह बात करते हैं अगले कॉलर से जी नमस्कार स्वागत है आपका जी विजे जी सवाल करें अपना मैं अपनी मां के लिए बात कर रहा हूं बोलिये मेरी मां को जो धूप में निकलती है न तो उसका समुच्छा सरीर में खुजली हो जाता है उनसे चाहतार बहुत खुजली होता है यह ँरकी होता है यह पुजली होता है, बहुत ज्यादा धूत में जब जब निकलती है थीक है लिए, जब ओ खाना बना करें आपकी घर में तो उस भडे में नमक डालते हैं तो यह चंब तो नस पहितना नफल्ट करें लेकिन आधा चमच खाने का सोडा भी मिलाय करें इससे उनको बहुत फायदा मुम्किन है या सब लोग उसे पसद नहीं करें तो एक आधा चुटकी उनके जो उनके सामने बॉल आता है खाने का उसमें मिला दें एक तो यह तरीका है और एक गौन मौरिंगा आधा गिराम रोजाना प मोहनलाल जी हमारे साथ स्वागत है आपका जी नमस्कार जी नमस्कार चलिए जल्दी से अपना सवाल करिये अग गर्म-गर्म हो यति रात को पैर तो मैं आपकी इंसाफ से यह ही चाहता हूं कि मेरे कोई ऐसी देशिक वाई बताए जो मैं यहां बना के खालूँ ठीक है अधिक यह देशी दवाई तो बहुत अच्छी है लेकिन आप बना भी सकते हैं लेकिन उससे पहले हिदायत यह है कि आप जमीन में ना बैठा करें और वेस्टन ट्वाइलेट का उप्योग करें यह कुर्सी वाला जो बातरूम होता है हम इसे कहते ह मगरिवी तहजीब का ट्वाइलेट तो यह आपके घर में जरू होना चाहिए तभी आप ठीक होंगे एक कॉल आई ती दरसल उनको पाइदा नहीं था तो जब से मैं बहुत ज़्यादा सब को प्रेस करने लगा कि वेस्टन ट्वाइलेट जरू लगवाएं जिनके भी घु गौन्द सियाह आता है काला गौन्ध होता है और जायके में बड़ा कढ़वा होता है और फाइदे में बहुत अच्छा है यह तो ग्रामट दो सो ग्रामगरा restoring ज़्याद लेए और इसमने सो ग्राम मिला दे ल्सी के पौडर में इ रो मेटरिए्ट लेना और नकली मतले ना बहुत नकली मिलता है कड़वा होता है जायके में पिर इस अलसी के मिला कर आप जब रखेंगे तो एक एक गिराम सुबा दुपेर शाम खाने के पश्चात लिया करें तो यह मैटेरियल जो मैंने आपको बताया है यह खतम होने से पहले आपका दर्द ठीक ह कि आज़ी कहां से बात कर है आपका आपके अवाज बहुत कम आ रही है पहलो बोली बोली सवाल करिये जी जी मैं सुन रहा हूं थोड़ा सा तेज आवाद में बोलेंगे तो मैं मुझे आसानी हो जाएगी जी बोला था कि अब हमारे उम्र साथ 40 साल हो गया है लेकिनी में दिप्तत होता है हाथ पर हमेशा दरत देखा है कमजोर मुझे अंदर से अपने आपको बहुत कमजोर महसुत होता है ठीक जा दिखें लीजे आप अपने घर से लिख लीजे आवला आवला सो ग्राम मेथी सो ग्राम और सौफ सो ग्राम आवला मेथी सौफ सो ग्राम और अलसी पांच सो ग्राम इनको पौडर बनाएए और कलाउंजी का नमक आता है एस्टेक कहते हैं कलाउंजी का एस्टेक इसे कलोंजी का रसायन भी कह सकते हैं ये देखने में नमक जैसा होता है लेकि साद में नमक नहीं होता है इसके ये फीका फीका सा होता है इसमें सो ग्राम मिला दीजे और पाउडर बनाएए एक चम्मश सुबा एक चम्मश शाम आप इसे यूज़ करें तो आपको भाइदा मुम्कून